प्रश्न संख्या 18, श्रुति ने पाँच प्रतिशत वैट सहित अस्सी रुपया में खिलौना एवं आठ प्रतिशत वैट सहित साठ रुपया में एक बिस्कुट पैक खरीदा। खिलौने एवं बिस्कुट का अलग अलग अंकित मूल्य ज्ञात करें। तो प्रश्न 18, तो लिखेंगे माना कि खिलौना खिलौना का अंकित मूल्य अंकित मूल्य बराबर एक्स रुपया। खिलौना का अंकित मूल्य को हम एक्स रुपया मान लेंगे क्योंकि खिलौना और बिस्कुट का अलग अलग अंकित मूल्य पूछ रहा है। तो पहले हम खिलौना का अंकित मूल्य क्या मान लेंगे, एक्स रुपया। तो देखिए खिलौना पे वैट कितना लग रहा है, तो वैट बराबर पाँच प्रतिशत है। वैट कितना है, पाँच प्रतिशत। और क्या दिया हुआ है, वैट सहित मूल्य। तो देखिए वैट सहित मूल्य बराबर है अस्सी रुपया। ठीक है, ये देखिए खिलौना का इतना दिया हुआ है, वैट सहित मूल्य अस्सी रुपया, वैट कितना है पाँच प्रतिशत, और खिलौना का अंकित मूल्य को हम एक रुपया मान लिए हैं। तो फॉर्मूला क्या होता है, अंकित मूल्य जोड़ वैट बराबर क्या होता है, अंकित मूल्य जोड़ वैट बराबर होता है वैट सहित मूल्य, वैट सहित मूल्य। ठीक है, तो अंकित मूल्य में जब वैट जोड़ते हैं तब वैट सहित मूल्य आता है। तो अंकित मूल्य को हम एक्स माने हैं। ठीक है, अंकित मूल्य को हम कितना माने हैं, एक्स। तो वैट कितना है, पाँच प्रतिशत, यानी एक्स का पाँच प्रतिशत, तो एक्स गुना पाँच प्रतिशत लिख लेंगे। ठीक है, तो देखिए अंकित मूल्य एक्स रुपया, वैट एक्स गुना पाँच प्रतिशत, क्योंकि अंकित मूल्य पे ही वैट लगता है, बराबर वैट सहित मूल्य कितना है, अस्सी रुपया। ठीक है, वैट सहित मूल्य अस्सी रुपया। तो अब इसको हल कर देंगे तो x का मान यानी अंकित मूल्य आ जाएगा। तो अंकित मूल्य में जब वैट जोड़ देंगे तो वैट सहित मूल्य निकल जाएगा। ठीक है, जो कि दिया हुआ है अस्सी रुपया। तो x जोड़ x गुना पाँच प्रतिशत, x गुना प्रतिशत हटाएंगे तो पाँच बटा सौ हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए पाँच से पाँच से बीस बार में कट गया, बीस पच्चीस सौ होता है, तो कितना आ गया एक्स प्लस एक्स बटा बीस, यानी एक्स बटा बीस आ गया। देखिए यहाँ पे कुछ नहीं बचा तो सिर्फ एक्स है, नीचे में बीस है, तो एक्स बटा बीस क्या आ गया वैट, यानी जितना टैक्स लग रहा है अंकित मूल्य पे वो आ गया है रुपया में, एक्स बटा बीस रुपया, ठीक है, बराबर अस्सी, अस्सी है वैट सहित मूल्य। तो यहाँ पे बीस लघुत्तम लेंगे तो बीस गुना एक्स, बीस एक्स जोड़ एक्स बराबर अस्सी, तो बीस एक्स और एक्स को जोड़ेंगे इक्कीस एक्स बटा बीस बराबर अस्सी, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा अस्सी गुना बीस बटा इक्कीस, बीस भागा में है बायां तरफ तो दायां तरफ जाएगा तो गुना में हो जाएगा बीस, इक्कीस क्या है गुना में है बायां तरफ तो दायां तरफ आएगा तो भागा में हो जाएगा, तो इसको गुना करेंगे तो आठ दूनी सोलह यानी एक हज़ार छः सौ बटा इक्कीस बराबर कितना आ जाएगा। देखिए इक्कीस से भाग देंगे तो इक्कीस सतह होता है एक सौ चालीस, तो सात बार में लगाएंगे तो इक्कीस सतह, तो देखिए बीस सतह एक सौ चालीस तो इक्कीस सतह एक सौ सैंतालीस, तो सात बार में लगेगा, तो तेरह के तेरह बचा, एक सौ साठ में एक सौ सैंतालीस को घटाएंगे तो तेरह, तो यहाँ पे हो जाएगा तेरह, यहाँ इसमें जाएगा तो एक सौ तीस हो जाएगा, तो एक सौ तीस, तो इक्कीस छः कब लगाएंगे तो इक्कीस छः एक सौ एक सौ छब्बीस, तो चार बचेगा, एक सौ तीस में से एक सौ छब्बीस गया तो एक सौ चार, तो अब दशमलव देंगे तो चालीस हो गया, तो एक बार में लगाएंगे तो उन्नीस बचेगा, तो उन्नीस में एक शून्य देंगे तो एक सौ नब्बे हो जाएगा, तो सात बार में लगाएंगे एक सौ नब्बे होगा तो नौ बार में लगाएंगे, ठीक है, तो इक्कीस नमा एक सौ नवासी, तो छिहत्तर दशमलव एक नौ रुपया आएगा इसका उत्तर, ठीक है, छिहत्तर दशमलव एक नौ रुपया यानी छिहत्तर रुपया उन्नीस पैसा। तो लिखेंगे अतः खिलौना अंकित मूल्य, खिलौना का अंकित मूल्य बराबर छिहत्तर दशमलव एक नौ रुपया, ठीक है, क्योंकि हम खिलौना का अंकित मूल्य को एक रुपया माने थे, तो एक्स का मान कितना आया छिहत्तर दशमलव एक नौ, यानी अतः खिलौने का खिलौना का अंकित मूल्य बराबर छिहत्तर रुपया उन्नीस पैसा, यानी छिहत्तर दशमलव एक नौ रुपया। तो खिलौना का अंकित मूल्य आ चुका है। अब निकालना है बिस्कुट का अंकित मूल्य। तो इसी तरह हम बिस्कुट का अंकित मूल्य निकालेंगे, ठीक है। तो अब लिखेंगे माना कि बिस्कुट बिस्कुट का अंकित मूल्य बराबर बाईस रुपया। तो उसमें हम एक्स माने थे, ठीक है, खिलौने का अंकित मूल्य एक्स माने थे, तो इसमें हम बाई मानेंगे। तो माना कि बिस्कुट का अंकित मूल्य बाईस रुपया। अब देखिए बैट कितना दिया हुआ है, तो बैट इसमें लग रहा है, बैट बराबर है आठ प्रतिशत और वैट सहित मूल्य, तो वैट सहित मूल्य है साठ रुपया, ठीक है। बिस्कुट का वैट सहित मूल्य साठ रुपया है, वैट आठ प्रतिशत है, अंकित मूल्य बाईस रुपया है। तो ये होता है अंकित मूल्य, ये सूत्र होता है अंकित मूल्य जोड़ वैट बराबर वैट सहित मूल्य। तो अंकित मूल्य कितना माने हैं बाईस रुपया, तो बाईस जोड़ वैट कितना आठ प्रतिशत, वैट सहित मूल्य साठ रुपया, ठीक है। यानी आठ प्रतिशत वैट लग रहा है, तो उसको अगर हम अंकित मूल्य में जोड़ दें तो वैट सहित मूल्य निकल जाएगा। तो वाई जोड़ आठ प्रतिशत यानी आठ बटा सौ बराबर साठ। तो देखिए यहाँ पे सौ लघुत्तम लेंगे तो सौ बाई जोड़ आठ।
देखिए अंकित मूल्य हम कितना माने हैं, वाई, वैट कितना लग रहा है आठ प्रतिशत, यानी वाई का आठ प्रतिशत, तो वाई गुना आठ प्रतिशत लिखेंगे वैट। ठीक है, हम गलती से सिर्फ आठ प्रतिशत लिख दिए थे, तो वाई गुना आठ प्रतिशत बराबर वैट सहित मूल्य है साठ रुपया। ठीक है, तो अब देखिए इसको हम हल करेंगे, तो वाई जोड़ वाई गुना आठ बटा सौ, ठीक है, प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ आएगा, चार से देखिए चार दूना आठ, पच्चीस चौक सौ, दो बटा पच्चीस हो गया, चार से दोनों को काट देंगे तो कितना आ गया, वाई जोड़ यहाँ पे पच्चीस लघुत्तम लेंगे तो पच्चीस बाई, तो यहाँ पे हो जाएगा वाई जोड़ बाई गुना दो, दो बाई, देखिए बाई गुना दो, दो बाई बटा पच्चीस बराबर साठ। ठीक है, अब पच्चीस को लघुत्तम ले लेंगे, यहाँ पे जोड़ आ गया भिन्न का जोड़ जैसा, तो पच्चीस गुना बाई, देखिए पच्चीस लघुत्तम लेंगे तो पच्चीस गुना बाई, पच्चीस बाई जोड़ दो बाई बराबर साठ, तो पच्चीस दो सत्ताईस बाई बटा पच्चीस बराबर साठ। ठीक है, तो तो अतः बाई बराबर कितना हो जाएगा, साठ गुना पच्चीस बटा सत्ताईस, पच्चीस भागा में है बायां तरफ तो दायां तरफ जाएगा तो गुना में हो जाएगा, सत्ताईस गुना में है तो भागा में हो जाएगा। ठीक है, तो तीन से कट रहा है, देखिए तीन नंबर सत्ताईस, तीन से बीस तिहाई साठ, तो तीन नंबर सत्ताईस, बीस तिहाई साठ कट रहा था, काट लिए। अब इसको गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस दूना पचास यानी पाँच सौ बटा नौ, तो पाँच सौ को नौ से भाग देंगे तो नौ पच्चीस पैंतालीस, हाथ में रहा चार, नौ पच्चीस पैंतालीस, देखिए पचास में से पैंतालीस घटाएंगे तो कितना आएगा पाँच, तो ये भी पचास हो गया, तो नौ पच्चीस पैंतालीस, फिर लगाएंगे, फिर देखिए पाँच बचा तो, तो नौ पच्चीस पैंतालीस, फिर लगाएं फिर पाँच बचेगा, देखिए नौ से पाँच सौ को भाग देंगे तो नौ पचे पैंतालीस, पाँच आएगा, फिर शून्य उतारेंगे तो नौ पचे पैंतालीस, फिर पाँच आएगा, दशमलव देंगे तो फिर नौ पचे पैंतालीस, फिर देखिए पाँच आएगा, फिर पाँच से लगाएंगे नौ पचे पैंतालीस, तो इस तरह से चलता जाएगा पाँच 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 पाँच, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पाँच है तो इसको हम छः कर सकते हैं, लगभग में हम इसको पचपन दशमलव पाँच छः लिख सकते हैं, क्योंकि पाँच से अगर ये कम रहता तब ये चार हो, ये पाँच ही रह पाँच ही रह जाता, लेकिन पाँच है, ठीक है। तीसरा अंक देखिए दशमलव के बाद, तो इसीलिए ये क्या हो जाएगा छः, तो ये लगभग में हो गया हो गया पचपन दशमलव पाँच छः रुपया। तो हम लिख देंगे पचपन दशमलव पाँच छः रुपया। तो अब लिखेंगे अतः बिस्कुट का अंकित मूल्य, अंकित मूल्य बराबर पचपन दशमलव पाँच छः रुपया, यानी पचपन रुपया छप्पन पैसा। तो बिस्कुट का अंकित मूल्य को बाई माने थे, ठीक है। तो इसको एक बार हम देख लेते हैं। देखिए इस तरह से हम इसको हल कर लेंगे।